हेलो कैडेट्स, कैसे हो आप लोग? Welcome to the important question of Sainik Navodaya and RMS. ये क्वेश्चन में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, फौजी बैच के बारे में ऑलरेडी बहुत सारे लोग जानते हैं, लेकिन अगर आप नहीं जानते हैं और अगर आप Sainik School या RMS स्कूल की तैयारी करना चाहते हैं तो जरूर एक बार इस वीडियो को जरूर चेक कीजिएगा। फौजी बैच की कंप्लीट डिटेल वाली वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। वो वीडियो अगर आप देखोगे तो आपको पूरा आपको ये बात का नॉलेज हो जाएगा कि इस फौजी बैच में हम क्या न्यू देने वाले हैं और कैसे हम बच्चों का एक छोटा से छोटा प्रॉब्लम इस बार सॉल्व करने वाले हैं इस फौजी बैच में, जिसमें रिकॉर्डेड लाइव क्लासेस होंगी, टेस्ट सीरीज होंगी और बहुत कुछ होगा, बहुत कुछ। मेरा छह साल का एक्सपीरियंस पूरे इंडिया का पढ़ाने का, हैदराबाद साउथ में पढ़ा चुका हूँ, कोटा में, नागपुर में, रायपुर में, बड़ी बड़ी कोचिंग इंस्टीट्यूट श्री चैतन्य, कैटलाइजर और आपका अनअकैडमी पढ़ा चुका हूँ। shresth sir खुद Sainik School से पास आउट है और चार साल से पिछले पढ़ा रहे हैं। हमारा हंड्रेड परसेंट ट्रैक रिकॉर्ड रहा है फेस टू फेस में जो हम बच्चों को पढ़ाए हैं। तो ये पूरा एक्सपीरियंस इस फौजी बैच में आपको मिलने वाला है। तो उसके लिए अगर आपको हमसे कोई भी बात करनी है, कोई भी डाउट है, तो आप Telegram Group ज्वाइन कर सकते हो, या Sainik School से रिलेटेड, फौजी बैच से रिलेटेड आपको कोई डाउट हो तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, nine triple one four one zero seven eight one पे। चलो जल्दी से क्वेश्चन पे आते हैं। The product of non zero whole number, कोई नॉन जीरो होल नंबर है, कुछ भी हो सकता है, एंड इट्स सक्सेसर, एंड उसके एक आगे वाला, उन दोनों का जो प्रोडक्ट है, ठीक है, product of non zero whole number and its successor, इन दोनों का जो प्रोडक्ट है वो हमेशा क्या होगा? खुद सोचो, अगर कोई भी एक नंबर है और एक उसके आगे वाला नंबर, तो दोनों में से कोई ना कोई तो एक इवन होगा, क्योंकि एक ऑड एक इवन, एक ऑड एक इवन होता है। तो अगर आप नंबर लाइन है, मान लो two three four five six seven eight, कोई भी एक नंबर उठा लो और उसके आगे वाला नंबर लो, तो इन दोनों में से एक इवन है। एक और उठा लो तो उसके आगे वाला, इन दोनों में से दोनों एक इवन नंबर है। ये उठा लो, इसके आगे का ले लो या इसके पीछे का, हमेशा एक ना एक क्या होगा, इवन, है ना। तो जब भी किसी दो नंबर को प्रोडक्ट कर रहे हो और उसमें से अगर एक भी इवन है तो रिजल्ट भी हमेशा क्या आएगा, इवन, याद रखना, ठीक है। और ये भी आपका Previous ईयर का क्वेश्चन है, aissee 2020 में पूछा गया है ये क्वेश्चन, ठीक है। तो this one is also of aissee 2020 का क्वेश्चन है ये आपका, ठीक है। तो याद रखना, अगर किसी भी एक नॉन जीरो होल नंबर को उसके सक्सेसर से मल्टीप्लाई करोगे then it is always a even number. Clear? पहले चैप्टर का नंबर सिस्टम का ये आपका ये क्वेश्चन था। क्लियर हो गया एकदम से? मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको प्लीज लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और फिर मैं आपसे मिलूंगा अगली क्लास में। तब तक के लिए हंसते रहो, मुस्कुराते रहो, देखते रहो sourabh sir की क्लास। जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर।